परसेप्शन तोड़िए, दुनिया आपको डरा रही है। कितने सारे Topic चल रहे हैं, आप कैसे पढ़ोगे? अरे क्यों नहीं पढ़ोगे भाई? तो आज ये पांच छह सात चैप्टर जो अलग अलग चल रहे हैं, इनसे डर क्यों रहे हो? एक बात याद रखना, खिचड़ी नहीं बनानी। तो गियर चेंज करने की, अच्छा गियर चेंज करने की कला ना पूरे जीवन काम आती है। एकदम से गुस्सा आ रहा है, खुश होने की कला आनी चाहिए, गियर चेंज। अच्छा अगर अभी अपन रट रहे हैं, रटते रटते न्यूमेरिकल सॉल्व करने की आदत होनी चाहिए। ओहो, पहली बात Topic क्या है हमारा थर्टीन ड्रॉपर, इतने सारे Topic कैसे करें एक साथ? ओहो, बेसिकली आपको जो स्किल चाहिए इसके लिए वो क्या है? वो स्किल है। मैं कलर चेंज कर लेता हूं, आइए देखते हैं। ओके, ध्यान से देखिए, ये लीजिए, ये ये ये। ओके, तो आपको स्किल चाहिए। कौन सी स्किल चाहिए सर? कौन सी स्किल चाहिए? देखिए भाई, स्किल हमको चाहिए। ओ हो हो, कौन सी स्किल चाहिए? अगर अपन ध्यान से देखें तो हमें स्किल चाहिए मल्टीटास्किंग की। ओके सर, खेल है इसका मल्टीटास्किंग। क्या ये हमें आती है? हाँ। क्यों हमें ऐसा लग रहा है कि इतने सारे Topic एक साथ खुल गए हैं? पहली बात, एक बात समझ लो, यह सिचुएशन सबके लिए सेम है। यह सिचुएशन सबके लिए सेम है। सिचुएशन सबके लिए, सबके लिए सेम है, इसलिए डरने की जरूरत नहीं है। ये सिचुएशन सबके लिए सेम है भाई, जितने बच्चे तैयार करें सबके लिए, सबके लिए मल्टीटास्किंग हो रही है। अच्छा, सबके लिए लगातार बहुत सारे चैप्टर पढ़ पढ़े जा रहे हैं, तो ये सिचुएशन सबके लिए सेम है। सही बताऊं तो आपको शॉकिंग आंसर लगेगा, इसका सिर्फ एक ही तरीका है जिससे आप इससे संभल सकते हो, मानसिक स्थिति सही रखिए। क्योंकि एक्चुअली क्या हो गया, एक हवा बन गई है, एक परसेप्शन बिल्ड हो गया है, कितने सारे चैप्टर कैसे पढ़ेंगे, परसेप्शन बिल्ड हो गया है। परसेप्शन तोड़िए, परसेप्शन तोड़िए, दुनिया आपको डरा रही है, कितने सारे Topic चल रहे हैं, आप कैसे पढ़ोगे? अरे क्यों नहीं पढ़ोगे भाई? सर कैसे पढ़ेंगे सर? अरे तुम भूल गए, क्या भूल गए? भूल गए स्कूल में, भूल गए क्या स्कूल में, स्कूल में, अरे हाँ सर स्कूल में आठ पीरियड होते थे, सब अलग अलग टॉपिक्स के, तब भी तो होमवर्क करते थे। अरे हाँ सर, आठ पीरियड होते थे, सब अलग अलग सेक्शन के, सब अलग अलग Topic के। तो आज ये पांच छह सात चैप्टर जो अलग अलग चल रहे हैं, इनसे डर क्यों रहे हो? सही बताऊं तो डरना बंद कीजिए, आगे बढ़िए। एक साथ चैप्टर संभालना बड़ी बात नहीं है। हाँ, इसलिए छोटी छोटी सी बातें क्या करनी चाहिए सर हमको? पहली बात मैं आपको कह रहा हूं, खेल परसेप्शन का है। मेरा वीडियो भी बहुत कोई ऐसी कोई रॉकेट साइंस में आपको नहीं बताने वाला हूं, पर आप बात समझिए, हालांकि काम की बातें एक दो बताऊंगा।
आप एक बात समझिए कि परसेप्शन है। अच्छा, परसेप्शन कहां से बिल्ड होता है? परसेप्शन बच्चों ने बिल्ड करा है, हमारे आसपास की जो जितने भी बच्चे हैं वो हमारा मन भटकाते रहते हैं, अच्छा ये ऐसा हो जाएगा तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा तो ऐसा हो जाएगा, अच्छा सर, हाँ सर, बात तो आपकी सही है। तो परसेप्शन तोड़िए कि क्या एक साथ बहुत सारे चैप्टर पढ़ सकते हैं? बिल्कुल पढ़ सकते हैं। क्या ही हम पहले कर चुके हैं? हाँ, स्कूल में हम कर चुके हैं, आठ आठ पीरियड एक एक साथ हम कर चुके हैं, जिनमें अलग अलग Topic होते थे, तब भी तो मैनेज करते थे, तो आज क्यों नहीं कर सकते? अरे आज तो हमारी हुनर, काबिलियत, मेहनत करने का जज्बा बढ़ गया है, अब तो हम NEET की तैयारी कर रहे हैं। हाँ सर, तो मल्टीटास्किंग आप कर चुके हो, आप कर चुके हो, डरने की जरूरत नहीं है। ओके सर, ये सर हम कर चुके हैं। हाँ सर, बात तो सर आपकी बिल्कुल सही है। अच्छा, एक और बात ध्यान रखनी है कि अगर आज मान लीजिए चार लेक्चर हैं, four lecture of different teachers, suppose अगर ये हैं, जो कभी पांच भी हो सकते हैं, चार बहुत है। एक बात याद रखना, खिचड़ी नहीं बनानी। खिचड़ी नहीं बनानी मतलब कैसे, मैं आपको समझाता हूं। आपको यह ध्यान रखना कि आज चार लेक्चर, आज जो चार टीचर ने पढ़ाया उनका काम आज ही खत्म कर लेंगे, ऐसे नहीं करेंगे पेंडिंग नहीं छोड़ेंगे कि कल जिन चार ने पढ़ाया था आज जो चार Topic चले हो सकता है वो अलग अलग हो। तो अगर आठ Topic हो गए तो ऐसे नहीं कल वाला काम आज, एक दिन में आठ Topic नहीं करने। अच्छा, तो अब बेसिकली क्या है कि कल काल करे सो आज कर, वो वाली कहावत है कि आज का काम आज खत्म करूंगा, आज खत्म करूंगा, करूंगी। अरे हाँ सर, बात तो आपकी बिल्कुल सही है। तो आज का काम आज खत्म करूंगा, ये प्रण लेना है। प्रॉमिस करो, लिखो सर प्रॉमिस करता हूं आज का काम आज खत्म करूंगा। तो बहुत ज्यादा मल्टीटास्किंग नहीं होगी। आज जो चार चैप्टर पढ़ा है, आज जो टीचर ने काम दिया उसे खत्म करिए। आज उसने बोला ये लेक्चर देखिए तो आज ही देखिए, इसका काम आज ही खत्म करिए, कल पे मत छोड़िए। तो वैसे भी मल्टीटास्किंग चार ही होगी, तुम्हारी प्रैक्टिस तो आठ की है। अरे यस और नो? हाँ सर। तो आठ नौ भी अगर चैप्टर चल रहे होंगे, डरने की जरूरत नहीं है, परसेप्शन बना दिया गया है, बिल्कुल मत डरिए। 150 दिन में आप किला जीत सकते हो। 150 दिन इसलिए बोले कि एक आध महीने आपको पढ़ते हुए हो गया है और कुछ महीने आने वाले हैं, तो उसमें आप कर सकते हो। तो आज का काम आज करेंगे, परसेप्शन को तोड़ेंगे। क्या मल्टीटास्किंग हमारी स्किल होनी चाहिए? आप में स्किल होनी चाहिए गियर चेंज करने की। गियर चेंज मतलब ओ हो हो कि एकदम से कोई चैप्टर आया, केमिस्ट्री पढ़ते पढ़ते फिजिक्स समझ सको, फिजिक्स पढ़ते पढ़ते बायो समझ सको। अरे हाँ सर, तो गियर चेंज करने की, अच्छा गियर चेंज करने की कला ना पूरे जीवन काम आती है। एकदम से गुस्सा आ रहा है, खुश होने की कला आनी चाहिए। गियर चेंज, अच्छा अगर अभी अपन रट रहे हैं, रटते रटते न्यूमेरिकल सॉल्व करने की आदत होनी चाहिए, ये हैबिट आप में 100% होनी चाहिए। गियर चेंज करने की कला जिसमें आ गई वो जीवन में वैसे ही सफल होता है। अगर उसने एक छोटी सी बात को पकड़ लिया तो वैसे भी वो जीवन में आगे नहीं बढ़ सकता। एक सवाल नहीं हुआ, परेशान हो गए, सर सवाल तो हो ही नहीं रहा, सब कुछ छोड़ दिया उसके लिए आगे नहीं हो रहा, आगे बढ़िए, नहीं हो रहा है आगे बढ़िए कि करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान और रस्सी आवत जात है सिल पर पड़त निशान। हाँ सर ये तो हमने बचपन से सुना है, अरे कैसे नहीं होगा सवाल। जो सिक्स क्लास में सवाल टफ लगता था वो आज आसान लगता है। जो सवाल आज नहीं हो रहा उसका टेक्स्ट सॉल्यूशन देखिए, वीडियो सॉल्यूशन देखिए, एक सवाल के लिए बहुत ज्यादा टाइम खराब मत करिए और आगे बढ़ते रहिए। बात तो सर आपकी बिल्कुल सही है, तो बहुत छोटी सी बात कही मैंने आपको। फिर मैं आपको बोला कोई ऐसे कोई इसमें ताबड़तोड़ सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि ये माइंड का खेल है। मल्टीटास्किंग आपको आनी चाहिए, तो मल्टीटास्किंग ध्यान रखिए। आज का काम रामबाण ये है, अगर सही बताऊं तो आज की वीडियो का बात ये है कि आज का काम आज खत्म करेंगे, मल्टीटास्किंग की आदत हम डालेंगे जो हम पहले से जानते हैं, स्कूल में हम करते हुए आए हैं। अरे हम एक ही दिन में खेल भी लेते थे, मम्मी से भी लड़ लेते थे, पापा से भी छिपके बहुत सारे काम कर लेते थे, भाई बहन से भी लड़ लेते थे, स्कूल का काम भी कर लेते थे, स्कूल भी चल जाते थे, ट्यूशन भी चल जाते थे। अरे मल्टीटास्किंग तो बचपन से करते आए हो, यस और नो। तो आज क्यों घबरा रहे हो? क्यों? क्योंकि तुमने हवा बना लिया है कि मैं जेई की तैयारी कर रहा हूं, मैं इंजीनियर बनूंगा, आईआईटीएन बनूंगा, मैं डॉक्टर बनूंगा। उस हवा का प्रेशर तुमने अपने ऊपर ले लिया है। इस हैबिट को बनाइए और करिश्मा करके दिखाइए। बोलो सिलेक्ट होके बताओगे कि नहीं बताओगे? यस सर, बिल्कुल बताएंगे। ड्रॉपर होना कोई क्राइम नहीं है। मैं आपके सामने एग्जाम्पल हूं, 13 से सेलेक्ट हुआ और जीवन को अच्छा भी बनाया और आज बहुत बहुत सारे बच्चों की को बहुत अच्छी जगह पर ले जाने का प्रयास भी कर रहा हूं और सक्षम भी रहा हूं। बोलो यस और नो? यस सर। क्या सब लोग सेलेक्ट होके बताओगे? पक्की बात? क्या सेलेक्ट होके मुझसे मिलने भी आओगे? हाँ भाई, हमारा अस्तित्व सिर्फ आपकी वजह से है, मुझे या मोशन की पहचान सिर्फ बच्चों की वजह से है, इसलिए आपको गलत सलाह कभी नहीं दे सकता। हमारा अस्तित्व, हमारा मान सम्मान सब कुछ आपकी वजह से है। उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्रेम बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही आप सभी लोग स्नेह बनाए रखिए तो हमारे में ऊर्जा बनी रहेगी। Thanks a lot, thank you.